फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं डॉक्टर की पर्ची को या prescription को किस तरह से रीड किया जाता है। तो चलिए हम समझ लेते हैं। एक वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो हम आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर देंगे, आप उसे चेक कर लीजिएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर प्रॉब्लम लिख दी गई है, माइग्रेन हेडेक की प्रॉब्लम है व्यक्ति को, जो भी पेशेंट है उनकी। और यहाँ पे हेडेक के बारे में जानकारी दी गई है, जिसकी फ्रीक्वेंसी बताई गई है पंद्रह दिन में लगभग एक से दो बार तक माइग्रेन जो है हो जाता है। तो उस हिसाब से यहाँ पे जो है डॉक्टर ने कुछ दवाइयों को सजेस्ट किया है, जिसे हम आपको पढ़ना बताते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे टी और बी लिखा गया, तो इसका अर्थ है टैबलेट। तो ये जो दवा का नाम है वो है प्रोवेनॉल प्लस। बाकी यहाँ पे आप देखिए कंटेन के बारे में जानकारी दी गई है कि कितने एमजी पर कंटेन रहना चाहिए। तो ये जो दवा है दो कंटेन से मिलाकर बनाई गई है, तो उस हिसाब से पहला जो कंटेन है 40 एमजी का रहेगा और दूसरा कंटेन है 5 एमजी का है। तो क्योंकि ये जो दवा है अलग-अलग एमजी पर आती है, यहाँ पे क्लियरली डॉक्टर ने बता दी कितनी एमजी की दवा देनी होती है। तो यहाँ पे आप देखिए इसे दिन में एक ही बार लेने की सलाह दी गई है, इसका अर्थ है इसे सिर्फ एक बार लिया जाएगा। कितने दिनों के लिए सजेस्ट किए हैं वो भी यहाँ पे आप देखिए, लगभग जो है इसे 15 डेज़ के लिए लेने के लिए जो है सलाह दी गई है। उसके बाद डॉक्टर ने रिकंसल्ट के लिए बुलाए हैं ताकि और भी जो है पेशेंट की कंडीशन के अनुसार डोसेज को रिकमेंड किया जा सके। दूसरी दवा है टैबलेट, या आप समझ गए होंगे टीबी लिखा गया है और इस दवा का नाम है नेक्सटॉम 500 mg। तो ये जो टैबलेट होती है इसे एसओएस के तौर पर दिया जा रहा है, रिकमेंड किया जा रहा है। एसओएस का अर्थ होता है ऐसी दवा जो आपको ज़रूरत पड़ने पर ही लेना होता है। तो मान के चलिए अगर व्यक्ति हैं, माइग्रेन वाले व्यक्ति हैं, उन्हें ये जो दवा रिकमेंड की गई है जब उन्हें सिर दर्द होगा तब इसे लेने की सलाह दी जाएगी। बाकी इसे कंटिन्यू लेना है पंद्रह दिनों तक, रोज़ाना एक गोली। और ये जो नेक्सटॉम टैबलेट है इसे ज़रूरत पड़ने पर जब सिर दर्द हो तब लेने के लिए सजेस्ट किया गया है। तो आप कुछ इस प्रकार से prescription को रीड कर सकते हैं। बाकी हम ऐसी वीडियो आप तक पहुंचाते रहेंगे रोज़ाना। ऐसी जानकारी पाने के लिए, अपना मेडिकल फील्ड से जुड़ा नॉलेज बढ़ाने के लिए आप अपने इस यूट्यूब चैनल Edupharmacy को Subscribe करना नहीं भूलिएगा। मैं हूं आपका दोस्त Pharmacist Hitanshu Toriya. जल्दी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।